Asslam o alaikum, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए chicken alo ki recipe लेकर आई हूँ जो बहुत ही स्पाइसी बनकर तैयार होता है। तो चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। चार मीडियम आलू लिए जिसे पीस में कट कर लिए। एक किलो चिकन लिए जिसे मैंने अच्छे से धो लिया। तीन मीडियम टमाटर, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आठ से नौ हरी मिर्चें, हाफ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया, तीन मीडियम प्याज जिसे बारीक स्लाइसेस में कट कर लिए। मसाले में टू टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया, वन टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, वन टेबल स्पून पिसा हुआ ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून पिसा हुआ गरम मसाला, वन टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून हल्दी। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। यहीं पर पैन ले लिए जिसमें एक कप ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसी में प्याज ऐड कर देंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारी फ्राई हो गई थी, इसी में टमाटर, हरी मिर्चें और अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया और इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसमें मसाले भी ऐड कर देंगे। इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। मसाला हमारा फ्राई हो गया है और देखें ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है। इसी में हम चिकन ऐड कर देंगे। चिकन की जो स्मेल होती है वो भूनने से निकल जाती है। अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू को भी हमने अच्छे से फ्राई कर लिया। अब इसमें दो गिलास पानी ऐड कर देंगे। पानी आप अपने हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं। और इसे मैं मीडियम फ्लेम पर रख दूंगी पकने के लिए। आलू को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया था ताकि ये जल्दी गल जाए। दस मिनट में इसे मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी।
दस मिनट हो गए हैं, देख लेते हैं हम।
आलू गल चुके हैं। शोरबा भी कुछ इसी तरह का चाहिए। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया और साबुत हरी मिर्चें ये ऐड कर देंगे और फिर इसे हम डिश आउट करते हैं। सो फाइनली हमारा alo chicken ka salan बनकर रेडी हो गया। आप इस सालन को ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि ये बहुत ही स्पाइसी बनकर तैयार होता है। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें और मेरे चैनल पर अगर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर दें। इसी तरह मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लाती रहूँगी। आप मुझे जब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।